नमस्कार, N27 Bhakti के समस्त दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi। तो भैया, शरद पूर्णिमा एक ऐसी पूर्णिमा तिथि जिस तिथि पर चंद्रमा, जिसे ग्रहों का स्त्री संज्ञक और रानी होने का सौभाग्य प्राप्त है, उसका दिन है शरद पूर्णिमा। शरद पूर्णिमा अपने आप में बहुत विलक्षण होता है। रास पूर्णिमा के नाम से भी ये जाना जाता है, रास पूर्णिमा। इस दिन परंपरागत तरीके से चंद्रमा का पूजन अर्चन वंदन किया जाता है। आश्विन पूर्णिमा को ही शरद पूर्णिमा कहते हैं। और बेस्ट पार्ट इसका है, अगर इसका व्रत किया जाए तो आपके अपने शरीर की जो इंद्रियां हैं जिस पर आप जीत नहीं हासिल कर पाते, तो आप जितेंद्रिय हो सकते हैं। चंद्रमा हमारे मन का ही तो कारक है। हम ज्योतिष से बाहर नहीं निकलेंगे, अध्यात्म में अभी नहीं जा रहे हैं। आज हम आपकी कुंडली के अंदर विद्यमान चंद्रमा के विषय में कुछ रोचक तथ्य रखेंगे। देखिए, जैसा हमने बताया, चंद्रमा रानी के स्वरूप में माना जाता है। चंद्रग्रह स्त्री संज्ञक, वृषभ राशि में उच्च का और कर्क में स्वग्रही और वृश्चिक राशि में नीच का होता है। अगर किसी की कुंडली में चंद्रमा पीड़ित हो तो आप, अच्छा, इसकी तिथि पूर्णिमा तिथि है, सूर्यास्त के बाद चंद्रमा पूरे शबाब पर होता है। चंद्रमा को 16 कलाओं से युक्त माना जाता है, जो सिर्फ और सिर्फ शरद पूर्णिमा के दिन जागृत हो जाता है। अगर आपके जन्मांक में चंद्रमा पीड़ित है तो देख लीजिए स्क्रीन पर भी क्या-क्या लिख के आ रहा है। सबसे पहली चीज, आपको माता का सुख कम मिलता है। आपके जीवन में मकान के सुख की कमी रहती है। आपके जीवन में वाहन सुख की कमी रहती है। आप सदैव अलसाए से रहते हैं। आपके अंदर चैतन्यता नहीं रहती, आपके अंदर का एक्टिवनेस चला जाता है। मस्तिष्क में सदैव नकारात्मक विचार आते हैं। अगर आप, अगर आप की कुंडली में चंद्रमा पीड़ित अवस्था में है, ध्यान दीजिएगा, ये चंद्रमा के पीड़ा की पराकाष्ठा है।
और अगर चंद्रमा शुभ हुआ तो इन्हीं चीजों की शुभत्व में वृद्धि हो जाती है। जैसे आपके अंदर सदैव चैतन्यता आ जाती है, आप एक्टिव हो जाते हैं, आपको मकान का और वाहन का सुख बहुत कम अवस्था में मिल जाता है। 20-21 साल में आप घर गाड़ी खरीद लेते हैं, चंद्रमा आपका, आपका अगर मजबूत है तो आपको प्रसिद्धि मिलती है, उत्तरोत्तर आप फेमस होने लग जाते हैं। ये चंद्रमा की शुभता है। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा शुभ है तो मान लीजिए अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है, भैया आप सबकी कुंडली में शुभ चंद्रमा तो मिलेगा नहीं। ऐसी स्थिति में अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है तो शरद पूर्णिमा के दिन, आश्विन पूर्णिमा के दिन, इस बार 9 अक्टूबर 2022 के दिन अगर आपने यह उपाय कर लिया, यह प्रयोग कर लिया, उपाय नहीं प्रयोग कर लिया, तो आपके कुंडली के चंद्रमा को हम लगभग 40-50% तक शुभ करने का प्रयास तो कर ही सकते हैं। अब भैया भगवान होके तो पैदा नहीं हुए हैं कि हम ये कह दें कि भैया आप जो है 100% हम चंद्रमा आपका हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा, नहीं। लेकिन चंद्रमा से कुछ एक्स्ट्रा पावर तो ले ही लेंगे, क्योंकि हम जागरूक हो चुके हैं। आप N27 Bhakti पर देख रहे हैं शरद पूर्णिमा स्पेशल, चंद्रमा वाला शरद पूर्णिमा। अलग तरह का प्रभाव है, बहुत डिफरेंट प्रभाव है। क्या है उपाय? अब आइए आप इसको नोट कर लीजिएगा। एक कटोरी में स्टील की कच्चा दूध ले लीजिए। ये शाम चांद निकलने के बाद, मतलब सूर्यास्त की पूर्णिमा है तो सूर्यास्त के ठीक बाद चांद निकली जाएगा, ये आपको करना है। एक कटोरी में स्टील के कच्चा दूध ले लीजिए, 2-3 चम्मच, उसमें हरी इलायची छील कर 4-5 दाने डाल दीजिए। अब इसके अंदर एक चुटकी मिश्री डाल दीजिए और इसे राइट हैंड के लिटिल फिंगर से, चंद्रमा की उंगली यही होती है, राइट हैंड का लिटिल फिंगर से क्लॉकवाइज चलाइए। क्लॉकवाइज चलाते हुए मंत्र बोलना है, ओम सम सोमाय नमः, ओम सम सोमाय नमः। ये चंद्रमा का बीज है। इस मंत्र का जाप 8-10 मिनट कर लीजिए, मतलब थोड़ा सा जब आपका मन भारी होने लग जाए, मतलब कोई अजपा जाप करना है, कोई संख्या का बंधन नहीं है। इसके बाद इस कटोरी को आप रख दीजिए अपने सामने, रख दिया खुले आसमान के नीचे। करना भी प्रयोग बालकनी में है, छत पर है, खुले आसमान के नीचे प्रयोग करना है। बहुत मजबूरी हो, खुला आसमान नहीं है तो फिर घर के अंदर भी कर लीजिए, लेकिन प्रयास करना है खुले आसमान के नीचे। मंदिर में भी जाके कर सकते हैं, 6-7 बजे चले जाइए, अपना कर लीजिएगा।
बस, वाह। सुबह इसे घर के अंदर लाइए दिन निकलने से पहले और इसका प्रसाद स्वरूप सभी लोग सेवन कर लीजिए। भगवती की कृपा रही। अच्छा, ऐसी जगह रखिएगा कि कोई जानवर वानवर इसे जूठा ना कर पाए, ढक के रख दीजिए, बस चंद्रमा की किरणें इस पे पड़ जाएं, गजब की दिव्यता होगी भैया। सब लोग को घर में प्रसाद स्वरूप दे दीजिए, दूध की मात्रा बढ़ा दीजिएगा, सब लोग ले लेंगे, चंद्रमा सबका शुभ हो जाएगा। करिए इस कार्यक्रम को जितना हो सके लोगों तक पहुंचाइए, शेयर करिए। हमारे सनातन धर्म का ये परम कर्तव्य है। कर भला हो भला, सर्वे भवन्तु सुखिनः। और N27 Bhakti, इसको भी अपना प्यार देते रहिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।